हॉलीवुड रियलिटी स्टार और फेमस मॉडल किम कार्डेशियन हमेशा से ही बॉलीवुड की फैन रही हैं। किम हॉलीवुड की उन अदाकाराओं में से एक है जो सुपरस्टार Salman Khan की फिल्मों को काफ़ी पसंद करती हैं। Kim Kardashian Salman Khan से काफ़ी इम्प्रेस है और उन्हें पसंद करती हैं। इतना ही नहीं, इससे पहले किम कार्डेशियन ने बॉलीवुड की कई फिल्में देखी थी। हैरानी की बात यह है कि उन्हें केवल Salman Khan की फिल्मों ने ही प्रभावित किया है। Kim Kardashian Salman Khan से उनके काम और मानवीय कार्यों के कारण अधिक प्रभावित हुई हैं। किम के करीबी दोस्त शीराज हसन ने कहा, किम कार्डेशियन पहले Salman Khan के साथ काम करना चाहती हैं। Sheeraz Hasan million of milkshake के फाउंडर और अध्यक्ष भी हैं। उन्होंने मल्लिका शेरावत के मिल्क शेक को बहुत पहले लॉन्च किया था। इतना ही नहीं, शिराज ने साल 2012 में किम को अपने मिल्क शेक बार के लॉन्च के लिए भारत लाने की प्लानिंग भी बनाई थी। शीराज हसन ने बताया, जब मल्लिका मिलियन मिल्क शेक में आई तो उन्होंने हॉलीवुड की मीडिया में तहलका मचा दिया था। अब किम दुबई में एक लॉन्च कर रही हैं। इंशाअल्लाह उनका अगला डेस्टिनेशन बॉम्बे होगा। वहीं Salman Khan भी अपनी फिल्मों की शूटिंग में व्यस्त है। अभिनेता जल्दी कैटरीना कैफ के साथ टाइगर थ्री में दिखाई देंगे। इस फिल्म की शूटिंग काफी हद तक पूरी हो गई है। फिल्म में Salman Khan के साथ पहली बार इमरान हाशमी दिखाई देंगे।